आइए दोस्तों मैं डिस्कस करता हूँ कुछ इंटरेस्टिंग ms word की formatting shortcut की। फर्स्ट शॉर्टकट की है कि अगर आपने यहाँ पे फॉन्ट का डायलॉग बॉक्स ओपन करना है तो या तो आप अपने कीबोर्ड से प्रेस कर लीजिए कंट्रोल डी, तब भी फॉन्ट का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, या आप अपने कीबोर्ड से प्रेस कर लीजिए कंट्रोल शिफ्ट और एफ बटन, तब भी यहाँ पे फॉन्ट का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की। वो होता है कि अगर आपने रिमूव करनी है formatting तो वो आप कैसे करेंगे। अब जैसे कि हमारे पास ये वाला टेक्स्ट है और आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने इसकी formatting करी है, मतलब इसका कलर चेंज किया है, इसको बोल्ड किया है, थोड़ा इटैलिक किया है। अब मैं चाहता हूँ कि जैसी हमारी पहले थी formatting शुरू में वैसी formatting आ जाए, तो उसके लिए जस्ट आपने अपने टेक्स्ट को सिलेक्ट करना है और अपने कीबोर्ड से प्रेस करना है कंट्रोल और स्पेस बटन, तो आपकी बाय डिफ़ॉल्ट वैसी ही formatting यहाँ पे आ जाएगी। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की। वो होता है कि अगर आपने फॉर्मेट पेंटर का यूज़ करना है, मतलब कॉपी करनी है formatting एक जगह से दूसरी जगह, तो वो आप कैसे करेंगे। अब जैसे कि हमारे पास ये वाला टेक्स्ट लिखा है और आप देख सकते हैं इस टेक्स्ट में हमने formatting करी है, मतलब इसको इटैलिक किया है और इसको हमने यहाँ पे जैसे कि रेड कलर किया है। अब मैं चाहता हूँ जैसे कि मैंने यहाँ पे कोई हेडिंग लिखी है, जैसे कि ऊपर तो मैंने लिखा हेड ऑफ द डिपार्टमेंट, यहाँ पे मैं हेडिंग लिख लेता हूँ लेट्स से इंट्रोडक्शन, और मैं चाहता हूँ इस इंट्रोडक्शन में भी यही वाली formatting आ जाए। तो उसके लिए जस्ट आप सबसे पहले अपने टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लीजिए जहाँ पे भी आप कॉपी करना चाहते हैं formatting, और कॉपी करने के लिए आप प्रेस करेंगे यहाँ पे कंट्रोल ऑल्ट सी। अब आपकी formatting कॉपी हो गई है। अब जहाँ पे भी आपने formatting पेस्ट करनी है उसको सिलेक्ट करना है, प्रेस करना है कंट्रोल ऑल्ट वी, तो आपकी formatting यहाँ पे एज इट इज़ पेस्ट हो गई है, मतलब आपका काम देखिए काफ़ी जल्दी हो जाएगा। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की। वो होता है आपका सॉफ्ट ब्रेक की, मतलब अगर आप चाहते हैं किसी लाइन को नेक्स्ट लाइन में ले जाना बिना उसको पैराग्राफ में बदले, तो आप यूज़ कर सकते हैं सॉफ्ट ब्रेक का। अब जैसे कि ये वाली लाइन है, अगर मैं चाहता हूँ ये नेक्स्ट लाइन में जाए तो उसके लिए अगर मैं एंटर प्रेस करूंगा तो ये कि नया पैराग्राफ बन जाएगा। तो उसके लिए आपने यूज़ करना है यहाँ पे शिफ्ट और एंटर बटन। तो एज इट इज़ ये वाली लाइन आपकी देखिए नेक्स्ट लाइन में चली गई, लेकिन ये पैराग्राफ की तरह यहाँ पे ट्रीट नहीं होगी। तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं अगर आपने एक लाइन को दूसरी लाइन में लेके जाना है।
अब देखिए दोस्तों, कंप्यूटर सीखना हो गया और भी आसान, क्योंकि हमारी खुद की मोबाइल ऐप आ गई है। तो जस्ट आप आपके प्ले स्टोर पे जाइए और हमारी ऐप डाउनलोड कर लीजिए, जो कि है creative learning by ritesh. ये ऐप डाउनलोड करने के बाद और लॉगिन करने के बाद आपको सारे कोर्सेज हमारे मिल जाएंगे, वो भी बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में। और एडिशनल 10% डिस्काउंट के लिए हमारा कूपन कोड यूज़ कर लीजिए, जो कि है clbr10। इसको यूज़ करते ही आपको 10% एडिशनल डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो अभी कर लीजिए इस कोर्स में एनरोलमेंट, क्योंकि क्या पता कौन सी चीज़ कब काम आ जाए।
अब अब आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की, जो कि होता है आपका फॉन्ट साइज इंक्रीज या डिक्रीज करने के लिए। अब जैसे कि अगर आप किसी टेक्स्ट का फॉन्ट इंक्रीज करना चाहते हैं, अभी देखिए ये वाला फॉन्ट आपका 14 है, अगर 1 पॉइंट आप यहाँ पे फॉन्ट का साइज इंक्रीज करना चाहते हैं तो उसके लिए आप प्रेस करें यहाँ पे कंट्रोल बटन, और यहाँ पे जो क्लोजिंग जो स्क्वायर ब्रैकेट होता है आपने इसको प्रेस करना है। तो आप देखेंगे वन वन पॉइंट आपका यहाँ पे फॉन्ट इंक्रीज हो रहा है। और यहाँ पे जो ओपन जो स्क्वायर ब्रैकेट होता है, अगर आप इसको क्लिक करेंगे या इसको प्रेस करेंगे तो आपका फॉन्ट यहाँ पे इंक्रीज या डिक्रीज होता रहेगा।
लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हैं जो आपका फॉन्ट है वो टू पॉइंट इंक्रीज हो तो उसके लिए आपने प्रेस करना है यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट और यहाँ पे ग्रेटर देन का साइन, तो आप देखेंगे टू टू पॉइंट आपका फॉन्ट इंक्रीज हो रहा है, जैसे कि 26 था। दोबारा प्रेस करूंगा कंट्रोल शिफ्ट और ग्रेटर साइन तो देखिए 28 हो गया। और डिक्रीज करना हो यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट और यहाँ पे लेस देन का साइन तो डिक्रीज भी हो जाएगा टू टू पॉइंट। मतलब अगर वन पॉइंट इंक्रीज करना है तो कंट्रोल और स्क्वायर ब्रैकेट, और अगर टू पॉइंट इंक्रीज करना है तो कंट्रोल शिफ्ट और ग्रेटर देन या लेस देन का साइन। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की। नेक्स्ट शॉर्टकट की होता है कि अगर आपने हिडन जो करेक्टर्स है वो डिस्प्ले करने हैं तो वो आप कैसे करेंगे। अब जैसे कि आपने ये वाला टेक्स्ट लिखा है कोई भी और आप चाहते हैं देखना कि आपने कहाँ कहाँ पेज ब्रेक इंसर्ट किया है और कहाँ कहाँ पैराग्राफ इंसर्ट किया है, तो आप यूज़ करेंगे शॉर्टकट की कंट्रोल शिफ्ट और यहाँ पे स्टार बटन, मतलब स्टार बटन जो एट के साथ होता है। जैसे ही प्रेस करेंगे आपको देखिए यहाँ पे दिख जाएगा कि हमने कहाँ कहाँ देखिए पैराग्राफ इंसर्ट किया है। और अगर मैं नीचे जाऊँ तो आप ये भी पता लग जाएगा कि मैंने पैराग्राफ इंसर्ट किया है, कहाँ का मैंने स्पेस इंसर्ट करी है। तो सारा कुछ आप अपने डॉक्यूमेंट में रीड कर सकते हैं और उसके हिसाब से अपनी टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। और अगेन डिसेबल करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट और स्टार बटन प्रेस करेंगे तो ये वाला जो हिडन कैरेक्टर्स का जो फीचर था शो एंड हाइड का, वो डिसेबल भी हो जाएगा। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की। और इस शॉर्टकट की मैं बताता हूँ कि आप कॉपी पेस्ट नए नए तरीकों से कैसे कर सकते हैं अपने टेक्स्ट में। अब जैसे कि सपोज करिए हमारे पास ये वाला टेक्स्ट है, ये वाला, ठीक है। आपको समझाने के लिए मैं इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करता हूँ, इसका कलर चेंज कर लेता हूँ, जैसे रेड कलर। अब मैं इस टेक्स्ट को यहाँ पे कॉपी करना चाहता हूँ, तो कॉपी करने के लिए देखिए ज़्यादातर हम यूज़ करते हैं कंट्रोल सी का और पेस्ट करने के लिए हम यूज़ करते हैं कंट्रोल we का। लेकिन आप कॉपी कर सकते हैं यहाँ पे बहुत ही ईजिली दूसरी शॉर्टकट की की मदद से भी। अब जैसे कि मैंने टेक्स्ट को सिलेक्ट किया, अब मैं इसको करना चाहता हूँ कॉपी, तो उसके लिए मैं प्रेस करूंगा कंट्रोल के साथ यहाँ पे इंसर्ट बटन। अब आपका टेक्स्ट कॉपी हो गया। अब जहाँ पे भी पेस्ट करना चाहते हैं वहाँ पे कर्सर रखिए और पेस्ट करने के लिए शिफ्ट के साथ इंसर्ट बटन प्रेस करूंगा तो वाला टेक्स्ट आपका पेस्ट भी हो जाएगा। तो इस ढंग से आप यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। और अगर आपने यहाँ पे कट पेस्ट करना है, मतलब एक टेक्स्ट को मल्टीपल जगह से कट करना है, तो वो भी आप कर सकते हैं। अब जैसे कि ये वाला टेक्स्ट है हमारा, ठीक है, अब मैं चाहता हूँ ये वाली लाइन यहाँ से कट हो जाए, तो इसके लिए मैंने लाइन को सिलेक्ट कर लिया और सिलेक्ट करने के बाद मैं प्रेस करूंगा कंट्रोल के साथ F3 button. अब ये वाली लाइन आपकी यहाँ से कट हो गई है। अब दोबारा मैं चाहता हूँ ये वाली लाइन भी यहाँ से कट हो जाए, तो अगेन मैं कंट्रोल के साथ F3 button press करूंगा तो ये वाली लाइन भी कट हो गई। अब मैं चाहता हूँ जो दोनों लाइनें कट करी है वो यहाँ पे पेस्ट हो जाए, तो उसके लिए आपने प्रेस करना है कंट्रोल शिफ्ट और F3 button, तो दोनों लाइन जो आपने कट करी थी वो यहाँ पे पेस्ट भी हो गई है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग यहाँ पे Shortcut Keys है कॉपी पेस्ट या कट पेस्ट की, जो आप यूज कर सकते हैं अपने डेली रूटीन में। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की। नेक्स्ट शॉर्टकट की होती है कि अगर आपने टेक्स्ट का यहाँ पे बैकग्राउंड कलर चेंज करना है तो वो आप कैसे करेंगे। जैसे कि आपका ये वाला टेक्स्ट है और आप इसका बैकग्राउंड कलर चेंज करना चाहते हैं, तो इसके लिए बहुत ही सिंपल से शॉर्टकट की है। आपने प्रेस करना है यहाँ पे ऑल्ट के साथ एच बटन और उसके बाद एच बटन अलग अलग से प्रेस करना है। तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पे बैकग्राउंड कलर की विंडो ओपन हो जाएगी और जो सा भी आप कलर चूज करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे चूज कर सकते हैं और यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो वो वाला कलर आपका बैकग्राउंड कलर यहाँ पे चेंज हो जाएगा।
आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे नेक्स्ट शॉर्टकट की, वो होता है कि अगर आपने टेक्स्ट को सेंटर अलाइन करना है तो वो आप कैसे करेंगे। जैसे कि ये वाला टेक्स्ट है, अगर आपने इसको सेंटर अलाइन करना है, या तो आप कंट्रोल ई बटन प्रेस कर लीजिए तभी टेक्स्ट सेंटर अलाइन हो जाएगा। तो लेकिन आप दूसरी शॉर्टकट की प्रेस करना चाहते हैं तो जस्ट आप प्रेस करें यहाँ पे ऑल्ट और एच बटन। ऑल्ट और एच बटन प्रेस करने के बाद आपने सेंटर अलाइनमेंट के लिए प्रेस करना है यहाँ पे ए और सी बटन, तो आपका टेक्स्ट यहाँ पे सेंटर अलाइन भी हो जाएगा। आइए दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट शॉर्टकट की, वो होता है आपका लाइन स्पेसिंग का। मतलब अगर आपने टेक्स्ट की लाइन स्पेसिंग एडजस्ट करनी है, जैसे कि ये वाला टेक्स्ट है, अगर आपने लाइन स्पेसिंग एडजस्ट करनी है तो आप कर सकते हैं। जैसे कि ये वाले टेक्स्ट की अगर आप डबल लाइन स्पेसिंग चाहते हैं तो जस्ट टेक्स्ट को सिलेक्ट करिए, प्रेस करिए कंट्रोल टू, तो देखिए डबल लाइन स्पेसिंग आ गई। अगर 1.5 चाहते हैं तो कंट्रोल के साथ 5 बटन प्रेस करिए तो 1.5 की स्पेसिंग आ गई। और अगर आप सिंगल स्पेसिंग चाहते हैं तो कंट्रोल के साथ 1 बटन प्रेस करिए तो सिंगल स्पेसिंग भी यहाँ पे आ गई है। आइए दोस्तों बढ़ते हैं यहाँ पे अब लास्ट शॉर्टकट की जो मैं आपको बताने वाला हूँ आज की वीडियो में, वो होता है आपका चेंज केस का। मतलब अगर आप किसी टेक्स्ट का चेंज करना चाहते हैं केस, लेट से कैपिटल या स्मॉल, तो वो आप कर सकते हैं। जैसे कि ये वाला टेक्स्ट है, अगर मैं इसको यहाँ पे स्मॉल या कैपिटल करना चाहता हूँ तो उसके लिए जस्ट प्रेस करिए शिफ्ट के साथ F3 button, तो आप देखेंगे इसका केस चेंज हो गया कैपिटल लेटर्स में। और अगेन मैं प्रेस करूंगा शिफ्ट के साथ F3 button, तो आप देखेंगे लोअर केस हो गया। और अगेन मैं प्रेस करूंगा तो देखिए सेंटेंस केस यहाँ पे आ गया है। और अगर आप टेक्स्ट को कैपिटल ही करना चाहते हैं तो प्रेस कर सकते हैं आप यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट और ए बटन, तो आपका टेक्स्ट यहाँ पे पूरा का पूरा कैपिटल में आ जाएगा।
तो दोस्तों अगर आप कंप्यूटर सीखना चाहते हैं और भी डिटेल में तो आप हमारे ONLINE COURSES ज्वाइन कर सकते हैं, या तो आप हमारी वेबसाइट पे चल जाइए जो कि है W W W dot creative learning by Ritesh dot in, या आप हमारी खुद की मोबाइल ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं creative learning by ritesh के नाम से। तो अभी कर लीजिए इस कोर्स में एनरोलमेंट, क्योंकि क्या पता कौन सी चीज़ कब काम आ जाए।